हेलो दोस्तों, मैं sir doctor Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे बड़ी ही एक कॉमन चीज़ जो है, क्या दुष्परिणाम है कान के पर्दे में छेद की, दुष्परिणाम complications of ear drum perforations. दोस्तों बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए कि बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे अनेक आने वाले ऐसे health related ENT health related videos का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों एक बड़ी ही कॉमन है ईयर ड्रम के अंदर परफोरेशन है। अभी भी जो है हमारे इंडिया में क्या है, रूरल एरियाज़ के अंदर है, बहुत बार जो है कान के पर्दे में छेद होता है। बट यूजुअली क्या है कि ह्यूमन बीइंग उसी चीज़ का ट्रीटमेंट कराता है जो आज हमारे को दिखता है, जो हमारी आंखों से विजिबल होता है या फिर उसमें पेन होता है। सपोज अगर किसी की उंगली कट जाती है तो तुरंत हम डॉक्टर के पास जाते हैं, because we know the seriousness of the problem, but we don't know the seriousness of the problem of the ear drum perforation. आपके कान के पर्दे में छेद है वो आपको दिखता नहीं है, लेकिन हम उसका जो क्या उसके दुष्परिणाम है उससे हमें पता नहीं है। दोस्तों अगर किसी के कान के पर्दे में अगर छेद है तो उसका जो पहला जो है उसमें दुष्परिणाम है, कॉम्प्लिकेशन है, रिकरेंट इन्फेक्शन, यानी उसके कान के अंदर उसको बार बार इन्फेक्शन होगा। इन्फेक्शन होने से उसके बार बार जो है उसमें पानी आना है, मवाद आना है, ये स्टार्ट होता है। सेकंड जो है कॉम्प्लिकेशन है दोस्तों, अगर कान के पर्दे में अगर छेद होता है तो जो है पेशेंट को क्या है धीरे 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 उसको सुनाई कम देना स्टार्ट हो जाता है, डिक्रीज हियरिंग। दोस्तों जो हमारा हम बोलते हैं वो सारी आवाज़ हमारे कान के पर्दे से जाके स्ट्राइक होती है, उसमें कंपन क्रिएट होते हैं। वो कंपन जो है वो कान के अंदर जो है एक हड्डी जो और एक नर्व के थ्रू दिमाग को जाता है, दिमाग उसको समझता है, हम बोलते हैं। अब अगर कान के पर्दे में होल होगा, छेद होगा, तो उसमें कंपन नहीं होंगे, कॉन्सिक्वेंटली what happened, हमें सुनाई कम देगा। सो दूसरा कॉम्प्लिकेशन, दूसरा दुष्परिणाम कि जो है हमारे को जो है वो सुनाई कम देता है। तीसरा जो दुष्परिणाम है दोस्तों, लंबे समय तक कान के पर्दे में अगर आपके होल है, बहुत लंबे समय तक छेद छेद है, तो जो हमारी कान की जो नर्व है, जो हमारे आवाज़ के जो सिग्नल्स को ब्रेन तक लेके जाती है, उसके फाइबर्स हैं वो वीक हो जाते हैं। सो दोस्तों उसका क्या सिम्टम्स है, आपको कान के अंदर साई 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 साई, जिसको हम रिंगिंग साउंड्स और tinnitus जो है वो भी स्टार्ट हो जाती है। सो दोस्तों ये जो तीन जो कॉम्प्लिकेशंस हैं, इन्फेक्शन, मवाद का आना, सेकंड डिक्रीज हियरिंग, सुनाई कम देना, तीसरा साई साई और जो है वो ये जो है आवाज़ का आना, ये तीन कॉम्प्लिकेशन होते हैं। बट दोस्तों ये जो तीनों कॉम्प्लिकेशन जो हैं वो क्या है, लाइफ थ्रेटनिंग नहीं होती। बहुत बार क्या है कि ये जो कान के अंदर जो पस आता है, जो इन्फेक्शन है, दोस्तों अमूमन आपको देखा होगा, आप ईएनटी डॉक्टर को दिखाने जाते हैं, वो कहते हैं आपके कान की हड्डी गलने लगी। दोस्तों अगर आपको ऐसे बोला है तो उसको आप जो है हल्के से ना ले, वो एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि हमारे कान जिस हड्डी के अंदर रहता है उसकी सराउंडिंग वो बोन डैमेज होने लग गई है।
दोस्तों, कभी आपने सोचा है कि इस खाली मवाद और इस छेद के कारण भी पेशेंट की जान जा सकती है? क्योंकि दोस्तों, हमारा कान और हमारा ब्रेन उसके बीच में एक बहुत पतली हड्डी होती है, जिसके कारण क्या होता है कि ये जो मवाद आती है, जो हड्डी गलती है, एंड कोई दिन धीरे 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 आपका ये जो पस है वो ब्रेन में चला जाता है। That we call the intracranial complication, brain abscess, brain के अंदर जो है इन्फेक्शन, एंड उस टाइम पे जो है पेशेंट की जो कंडीशन है वो जो है वो बहुत ही क्रिटिकल हो जाती है और बहुत बार उसका चार्ज भी इतना लगता है, बहुत बार पेशेंट नहीं बच पाता और हमें लगता है अभी तो ठीक था पेशेंट को एकाएक क्या हो गया, इसलिए उसको कभी भी हल्के से नहीं लेना चाहिए। कुछ लाइफ थ्रेटनिंग कॉम्प्लिकेशन जो है वो बहुत बार दोस्तों पेशेंट के साथ हो जाते हैं। उस टाइम पे अगर ईएनटी डॉक्टर उसको चाह के भी ठीक नहीं कर सकता, पहले वो न्यूरोसर्जन जो दिमाग में जो पस चला गया उसको निकाला जाता है, उसके बाद में ईएनटी सर्जन उसको ऑपरेट करके उसको जो है ठीक करता है अगर पेशेंट जो है बच जाता है तो। सो दोस्तों, ये ऐसे कॉम्प्लिकेशन हैं, दुष्परिणाम है जो हम कभी सोच भी नहीं सकते। इसलिए आपको जो है हमारा जो ईएनटी जो डॉक्टर्स हैं उसको जहाँ उचित सुविधा है, क्योंकि आजकल ऑटो एंडोस्कोपी एक टेक्निक होती है, सो दूरबीन की सहायता से हमें मॉनिटर पे ये पता लग जाता है कि जो चिकित्सक जो बता रहा है उसमें होल है कि नहीं है, हड्डी गली हुई है कि नहीं है, एक्सरे, सीटी स्कैन, इन सब के माध्यम से उस जो डिजीज़ है उसका कितना अमाउंट है, कहाँ तक वो फैल गया, वो सब पता लगा के उसका ट्रीटमेंट हम करा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने समय पे ट्रीटमेंट कराया है तो आने वाली जो बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन है, कान में जो रिंगिंग साउंड आती है जिसको हम tinnitus बोलते हैं, दोस्तों बहुत बार पेशेंट जो है अकेला रहता है तो कान में साई साई जो ये आवाज़ आती है उसके कारण उसकी जो लाइफ स्टाइल है, उसका जो है वो जो दैनिक क्रियाकलाप है वो बहुत डिस्टर्ब होता है, पेशेंट मेंटली जो है स्ट्रेस में होता है एंड जो है वो उसके कारण बड़ा परेशान रहता है। एंड दूसरा डिक्रीज हियरिंग, दोस्तों सुनाई नहीं देना, बहरापन अपने आप में एक अभिशाप है। आप कहीं गवर्नमेंट सर्वेंट हो, आप कहीं प्राइवेट जॉब कर रहे हो, अगर आपको सुनाई नहीं देगा तो आपका जो अर्निंग सिस्टम है वो भी अफेक्टेड होगा। सो दोस्तों, ये कई सारे जो कॉम्प्लिकेशंस हैं, ये दुष्परिणाम हैं कान के पर्दे में छेद के, तो हमें उनको जो है वो अवॉइड करना है, क्योंकि prevention is the better than cure. अगर आपको जो है समय समय पे आपका ईएनटी चेकअप होना चाहिए, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तुरंत जो है समय पे उसका इलाज कराना चाहिए, जिससे इस टाइप की कोई कॉम्प्लिकेशंस का हमारे को सामना नहीं करना पड़े। So friends, I hope this information is really useful for you and definitely you can share this information to your family and friends and in other society just to create awareness, uh, about the complications of the ear perforation, जो कान के पर्दे के जो छेद के दुष्परिणाम है। एंड आपको कोई अन्य कोई भी सवाल है, आपकी कोई क्वेरी है, आप मेरे कमेंट बॉक्स पे डाल सकते हैं। I will definitely reply of that. Thank you.